मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल में वेल tarot एंड एस्ट्रोलॉजी, जहाँ पर आपको फ्री रीडिंग, ऑनलाइन रीडिंग्स मिलती हैं, राइट। और आज हमारी रीडिंग होने वाली है आपके आज के दिन के बेसिस पर, राइट। यानी आपका aaj ka din कैसे जाने वाला है, health wise, financially, relationship wise, career wise, कैसे जाने वाला है आपका ओवरऑल aaj ka din. ये जो हमारी रीडिंग है एक टाइमलेस रीडिंग है, यानी आप जिस दिन इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं ये आपकी उसी दिन की वीडियो, उसी दिन की एनर्जी से रेजोनेट करेगी, ओके। और साथ ही ये एक collective reading है, तो जो पार्ट आपके साथ रेजोनेट करता है उसे आप ले सकते हैं और just leave the rest, okay. और तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, hit a subscribe button, hit a bell icon so that आपको नोटिफिकेशन मिले जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। और ये वीडियो अगर आपके साथ ज़रा भी रेजोनेट करती है, हिट अ लाइक और शेयर ज़रूर करें इसे अपने फ्रेंड्स के साथ, ओके। तो ये हमारे आज की reading basically one card reading होने वाली है, यानी आज के दिन हम सिर्फ एक कार्ड पिक करेंगे और उसके बेसिस पर हम चैनलाइज करेंगे आपके फुल डे की एनर्जी को, ठीक है। तो please divine, please help my viewers to know कि आज के उनके दिन की एनर्जी कैसे जाने वाली है। Okay, my god, such a beautiful card है, it is the magician. तो आज के आपके दिन की एनर्जी के लिए कार्ड उठ कर आया है magician का, such a beautiful card, okay. तो सबसे पहले हम इस कार्ड को रीड करते हैं फाइनेंशियल बेसिस पर। ये जो कार्ड है फाइनेंशियली हर चीज़ आपको प्रोवाइड करता है, क्योंकि ये जो कार्ड है एक मैनिफेस्टेशन का कार्ड भी होता है, यानी आप जो कुछ भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं। जो कुछ भी आज आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो सारी चीज़ें आपके हाथ में आने वाली हैं, ठीक है। तो अगर आज कुछ स्पेशल आपकी लाइफ में होने वाला है या कुछ स्पेशल वर्क के लिए आप जा रहे हैं तो वो काम आज का ज़रूर आपका कंप्लीट हो जाएगा। यानी अगर आप किसी इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो वो इंटरव्यू आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अगर आप किसी इम्पोर्टेंट मीटिंग के लिए जा रहे हैं तो वो आपकी मीटिंग आज सक्सेसफुल रहेगी। अगर आप अपने किसी ऑर्डर्स, किसी टेंडर्स के लिए जा रहे हैं तो वो आज आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये ओवरऑल एक मैनिफेस्टेशन का कार्ड भी है। तो फाइनेंशियली जैसे कि हम इस कार्ड को रेजोनेट कर रहे थे, तो फाइनेंशियली ये एक काफ़ी पॉजिटिव कार्ड है और ये ये चीज़ भी शो करता है कि आप aaj ka din जैसा एक्सपेक्ट कर रहे हैं, यानी आपको जैसा लग रहा है कि हाँ मेरा aaj ka din अच्छा जाएगा, तो वो अच्छा जाएगा, क्योंकि आपने अच्छी चीज़ों को आज मैनिफेस्ट करा है, राइट। और अगर आप ये चीज़ महसूस कर रहे हैं कि नहीं मेरा aaj ka din अच्छा नहीं जाएगा, तो वो अच्छा नहीं जाएगा, क्योंकि आप कहीं ना कहीं नेगेटिव चीज़ों को फील कर रहे हैं और उन्हें आप मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। फाइनेंशियली जैसे कि हम इस कार्ड की बात कर रहे थे, तो आज का दिन आपका एकदम ऐसे जाने वाला है कि you will feel कि सारी चीज़ें आपके पास है। जैसे कि आप देख रहे हैं तो ये magician है और इसके पास हर तरीके की चीज़ है, रिलेशनशिप भी, पैसे भी, माइंड कैपेबिलिटी भी, उसकी एनर्जी भी, तो everything is with this person, ठीक है। तो हर चीज़ कहीं ना कहीं आज आपके पास है। आज का दिन आपका ऐसे जाने वाला है जहाँ पर आप सब कुछ सेलिब्रेट करेंगे। मे बी आपको कुछ अच्छे फाइनेंशियल प्रॉफिट्स भी हो सकते हैं। अगर आपने कहीं पर इन्वेस्टमेंट्स करी हैं तो वहाँ से आपको प्रॉफिट्स होने के चांसेस हैं और गुड लेवल में प्रॉफिट होंगे, अच्छे लेवल पर आपको कहीं ना कहीं प्रॉफिट्स मिलेंगे। बस इस चीज़ का ध्यान रखिए कि जितना आप अपने माइंड से चलेंगे, जितने आप अपने नॉलेज और एक्सपीरियंस से आगे बढ़ेंगे, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। तो ये कार्ड आपको ये एडवाइस भी प्रोवाइड करता है कि कॉन्फिडेंस में रहें, लेकिन साथ ही साथ वो आपको ये भी कह रहा है कि आपको अपने ओवर कॉन्फिडेंस से बचना चाहिए, क्योंकि जितना आप अपने ओवर कॉन्फिडेंस में रहेंगे उतना आपके लिए नेगेटिव रहेगा। ओवर कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं आपके लिए नेगेटिव एनर्जीज क्रिएट कर सकता है। तो try be in a confidence, ठीक है। और जैसे कि यहाँ पर आप देख ही रहे हैं इस कार्ड में कि इस पर्सन के पास सारी पावर है। जैसे कि इस पर्सन ने एक वैंड उठा रखी है, यानी इस पर्सन के पास आज पावर है, आज होल्ड है, आज अथॉरिटी है, जो वो चाह रहा है वो कर पा रहा है, राइट। तो साथ में उस पर्सन के पास ग्राउंडिंग भी है, ठीक है। तो ग्राउंडिंग रखना बहुत ज़रूरी है। ओवर कॉन्फिडेंस से हटकर ग्राउंडिंग के साथ जितना आप वर्क करेंगे, ग्राउंडिंग का मतलब है जितना नीचे रहकर आप काम करेंगे, जितना आप अपने लेवल पर अपने कॉन्फिडेंस में रहकर काम करेंगे, उतना आपके लिए पॉजिटिव है। हर चीज़ आप आज फील करेंगे, फुल्ली सेटिस्फैक्शन आज आप फील करेंगे कि आपके पास जैसे कि है। और जैसे कि ये फ्लावर्स हैं, हम ये चीज़ शो कर रहे हैं कि आप फुल डे आपका कॉन्फिडेंस के साथ जाने वाला है। तो फाइनेंशियली तो ये गुड न्यूज़ आपके लिए लेकर आता है, ठीक है। गुड इन्वेस्टमेंट्स अगर आपने करी है और उनके कोई रिजल्ट आपके लिए आने वाले हैं तो it's bringing again a good news to you. तो फाइनेंशियली तो काफ़ी पॉजिटिव रहेगा। हो सकता है अगर आप कुछ नेगेटिव भी करने जा रहे हैं तो वो भी आपके लिए आज पॉजिटिव होने के चांसेस हैं, लेकिन शर्त है कि आपको अपने mind capability, this infinity symbol कहीं ना कहीं ये चीज़ शो कर रहा है कि आपको अपने माइंड कैपेबिलिटी के साथ आगे मूव करना चाहिए। बाकी नेक्स्ट लेवल पर अगर हम इसे रिलेशनशिप वाइज देखें, ठीक है, तो रिलेशनशिप वाइज ये कार्ड काफ़ी पॉजिटिव चीज़ें शो कर रहा है। रिलेशनशिप वाइज भी ये चीज़ शो कर रहा है कि आज आप अपने रिलेशन में चीज़ें आपके अकॉर्डिंग चलने वाली हैं, ठीक है, आपके हिसाब से चीज़ें चलने वाली हैं। मे बी आपका पार्टनर आपके हिसाब से चलेगा, आप जहाँ कहेंगे वहाँ वो आपको लेकर जाएगा। मे बी आपका पार्टनर जो है आपको आज कॉल, मैसेजेस आने के चांसेस हैं। अगर आप एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं तो वो भी इस चीज़ को एक पॉजिटिव सिंबल में शो करता है, because it is the card of magician, यानी कुछ मैजिक आज आपकी लाइफ में हो सकता है, राइट। और उस मैजिक को एक्सेप्ट करो, उस मैजिक को मैनिफेस्ट करो, ठीक है। और अगर आप लॉन्ग टर्म से मैनिफेस्ट कर रहे हो एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में कि आपको उस पर्सन से कॉल आए या मैसेज आए, तो येस, ये कार्ड आपको वहाँ पर येस कहता है, ठीक है। और आप उस चीज़ को सेलिब्रेट करोगे because the flowers above are showing the celebration here, कि कहीं ना कहीं सेलिब्रेशन आपके लेवल पर है, सेलिब्रेशन आपके साथ है, ठीक है। और यहाँ पर प्रॉस्पेरिटी तो हमें ऑफ कोर्स नज़र आ ही रही है। और ये जितनी चीज़ें आपके पास है, यानी आपका रिलेशनशिप आज आपकी होल्ड में रहेगा, आज आपके फाइनेंसेस आपके होल्ड में रहेंगे, आज आपका माइंड कैपेबिलिटी यानी जो आप डिसीजंस लेंगे, जो आप आइडियाज़ जनरेट करेंगे वो आपके लिए बेनिफिशियल रहेंगे और आप में एनर्जी भी होगी। ये वैंड हमें शो कर रही है कि आपके पास वो एनर्जी भी होगी कि आप अपने उन आइडियाज़ पर वर्क कर सकें, राइट। और आप अपने एक्सपीरियंस से जब कुछ काम करेंगे, जब अपने एक्सपीरियंस से आपको डिसीजन लेंगे तो वो डेफिनेटली आपको काफ़ी पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। ओके, तो यहाँ तक अभी हमने बात करी है फाइनेंसेस की, रिलेशनशिप की। करियर वाइज भी ये कार्ड काफ़ी गुड न्यूज़ आपकी लाइफ में लेकर आता है, यानी करियर वाइज भी चीज़ें काफ़ी पॉजिटिव होने के चांसेस हैं, ठीक है। और आप इन चीज़ों को अगर क्लेम करना चाहते हैं तो I will suggest कि आप अपने कमेंट्स में ज़रूर वन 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 लिखें, because this is the number of manifestation and it is the card number of one, one number का कार्ड है ये। तो I will suggest कि अगर आप इस वीडियो को क्लेम करना चाहते हैं कि डेफिनेटली ये दिन आपका ऐसा ही जाए, तो आज कमेंट्स में वन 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 ज़रूर लिखें, ठीक है। ओके, तो आगे हम इस रीडिंग को कंटिन्यू करते हैं। तो अब हम करियर वाइज इस रीडिंग को चेक करते हैं। तो करियर वाइज भी आपका aaj ka din काफ़ी पॉजिटिव रहने वाला है। गुड न्यूज़ जैसे कि मैंने कहा है आपके आने वाली है, इंटरव्यू के लिए अगर जा रहे हैं तो आपको पॉजिटिव रहेगा। आपके सुपीरियर्स से, basically this card is for the superiors, यानी आपके सुपीरियर्स के साथ आपकी बहुत अच्छी बनेगी, ठीक है। मे बी उनके सुपीरियर के थ्रू, आपके सुपीरियर्स के थ्रू आपको कुछ बेनिफिट होने के चांसेस भी हैं, राइट right? क्योंकि ये जो कार्ड है ये वदर कार्ड जो कि हायर अथॉरिटीज़ को भी शो करता है, ठीक है। ये कार्ड कहीं ना कहीं उन हायर अथॉरिटीज़ को शो करता है, तो it is also the card जो कि सुपीरियर्स को शो कर रहा है कि आपके सुपीरियर्स आपके आ, कहीं कुछ बेनिफिट उनके वे से हो सकते हैं। अदरवाइज़ उनकी तरफ से कुछ अच्छी न्यूज़ या फिर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी उनकी तरफ से आपकी तरफ आ सकती है करियर वाइज, जैसे कि हम बात कर रहे थे, ठीक है। और ये जो है एक प्योरिटी का सिंबल है, क्योंकि यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हो there is a colour of white which is again the colour of purity, right. तो उनके माइंड में अगर कुछ आपके लिए नेगेटिविटी है, यानी आपके सुपीरियर्स के माइंड में अगर आपके लिए कुछ नेगेटिविटी है, तो वो भी आज रिमूव होगी। उनको उस चीज़ को लेकर क्लैरिफिकेशंस मिलेंगी, उन चीज़ों को लेकर क्लैरिफिकेशन मिलेगी, ठीक है। और आपकी तरफ जो भी उनकी गलत फहमी है वो दूर होगी और मे बी वो आपको कोई अपॉर्चुनिटी ऐसी प्रोवाइड कर देंगे जो आपके लिए फ्यूचर वाइज बहुत बेनिफिट रहने वाली है, right. So this is such a beautiful card career wise also, ठीक है। और if you are in job then again a good with your superiors, good contacts with your superiors. और अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो it's also bringing a good news for you, right. Prosperity, यानी अगर आप इंटरव्यू हाइक्स, प्रमोशंस के चांसेस हैं इस टाइम पर तो वो भी आपको मिल सकते हैं, because these flowers are providing you the beautiful energy of prosperity और अबंडेंस, दोनों की एनर्जी आपको ये कार्ड प्रोवाइड कर रहा है, ओके। और आज का दिन की एनर्जी हमारी इतनी ब्यूटीफुल है। magician का कार्ड अपने आप में एक बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड रहता है, ठीक है। तो आगे हम चलते हैं, आगे हम इस कार्ड को रीड करते हैं अब हेल्थ वाइज। तो हेल्थ वाइज भी आपका दिन बहुत पॉजिटिव जाने वाला है, क्योंकि ये जो पर्सन है, since you can see standing, ठीक है, अपने आप में स्टैंड है, इंडिपेंडेंटली वर्क कर रहा है, ठीक है। तो ये पर्सन जो है एक तरीके से खड़ा हुआ है विदाउट एनी प्रॉब्लम, हमें कोई हेल्थ इश्यूज इस पर्सन में नहीं नज़र आ रहे हैं। यानी अगर जिन भी लोगों के लिए, ठीक है, पुराने कोई हेल्थ इश्यूज चल रहे हैं तो आज वो उन्हें परेशान नहीं करेंगे। टुडेज डे में वो हेल्थ इश्यूज उन्हें दिक्कत नहीं देंगे। ये जो है जनरल छोटे मोटे हेल्थ इश्यूज वैसे शो करता है, लाइक बीपी हो गया या little bit blood related health issues, that's it, ठीक है। अदरवाइज ये चीज़ आपको आज परेशान नहीं करेगी। मे बी आज आप बहुत इंजॉय करेंगे हैप्पीनेस, जैसे कि हम इस पर्सन के फेस पर दिख रहे हैं। You will fully feel happy today, you will feel like really you are on the seventh cloud, right, सातवें आसमान पर होना, तो वो वाली फीलिंग आज आपको मिलने वाली है और चीज़ें काफ़ी आपके लिए पॉजिटिव भी रहने वाली हैं, ठीक है। तो आज की आपकी डे की एनर्जी इतनी ब्यूटीफुल है, इसे क्लेम करने के लिए वन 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 कमेंट्स में ज़रूर लिखें, ठीक है। और अगर आज की ये वीडियो आपके साथ रेजोनेट करती है, hit a like button and do share it with your friends, do share it with your partners, your family members and everyone. Okay, and this is all about the free and online tarot reading. अगर आप आज tarot सेशंस बुक करवाना चाहते हैं तो ऑफ कोर्स टीम में Contact Number इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thank you so much everyone.